अर्जुन राम मेघवाल जाति से मेघवाल हैं, ऐसी वर्ग से हैं, और मुझे नहीं लगता कि वो किसी अन्य को मेघवालों के 100 वोट भी ट्रांसफर करवा दें। और ऐसी आम दूसरे 36 कौम में इनका कोई लगाव जुड़ाव मुझे दिखता नहीं है। तो मैंने जो बताया कि ऐसा व्यक्ति आना चाहिए जो जनमानस में, कार्यकर्ताओं में छाया हुआ हो, विश्वसनीयता हो, समर्पण हो पार्टी के प्रति, और पूरे प्रदेश में अब तक उसकी गतिविधि रही हो, तभी कोई निश्चित तौर पर दिशा बन सकती।
यानी कि एक ऐसा नेता आना चाहिए जो सर्वमान्य हो, और यकीनन ऐसा होना भी चाहिए। लेकिन क्या शेखावत सर्वमान्य नेता है? ये सवाल बार बार हम कर रहे हैं। और क्या शेखावत के आने से बीजेपी से वोट बैंक, जो जाट वोट बैंक है, वो खिसक जाएगा? इस पर हम चर्चा आज कर रहे हैं। सत्यनारायण सिंह जी हमारे साथ हैं, विश्लेषक के तौर पर हमारे साथ जुड़े हैं। सत्यनारायण जी, सर, तीन धड़ों का मैं जिक्र कर रहा हूं। एक तरफ कांग्रेस है जिसमें जाट नेता नेता प्रतिपक्ष के तौर पर है रामेश्वर डूडी। एक तरफ तीसरे मोर्चे की जो अगुवाई करने की कोशिश कर रहे हैं हनुमान बेनीवाल हैं, निर्दलीय हैं, जाट वोट बैंक को अपनी तरफ खींचने की कोशिश कर रहे हैं। और एक तरफ बीजेपी है। क्या वाकई में आपको लगता नहीं कि अगर बीजेपी में शेखावत आएंगे तो जाट वोट बैंक नाराज हो जाएगा?
देखिए, बीजेपी प्रारंभ से ही दक्षिणपंथी पार्टी रही है और राजस्थान के निर्माण के समय से ही राजपूत वर्ग बीजेपी के साथ जुड़ा हुआ रहा था और जाट वर्ग जो है पूरी तरह से कांग्रेस के संग था और मैं समझता हूं कि आज भी वो है, क्योंकि जाटों ने जितनी तरक्की राजस्थान में हर एक क्षेत्र में, राजनीति में, प्रशासन में, हर क्षेत्र में, व्यापार में, आर्थिक में, वो कांग्रेस में उच्च पदस्थ रहते हुए ही उनके नेताओं ने की है।
जी। जी, तो सर आप कह रहे हैं 2013 में जो हुआ उसके पीछे की कोई नाराजगी थी, फिर चाहे महिपाल मदेरणा का जेल जाना हो या फिर जाट नेता को मुख्यमंत्री घोषित ना करना हो।
2013 में दुर्भाग्य से मोदी लहर और दुर्भाग्य से वसुंधरा जी ने जो लोगों को बरगलाया वो उसका एक कारण था और वो सभी क्षेत्रों पर सभी जातियों पर पड़ा था। केवल इसलिए नहीं,
सर बरगलाने से 163 सीटें आ जाती हैं।
देखिए ये होता है कि जाट भी क्या और भी तो कौमें जितनी भी जो कांग्रेस के संग थी, शेड्यूल कास्ट थी, अनुसूचित जनजाति थी, आपके बांसवाड़ा डूंगरपुर जो कांग्रेस का गढ़ रहा है वहाँ की सीटें भी चली गई थी।
जी
तो जाट तो प्रॉस्परस जो भी हुआ है उसके वो कांग्रेस के आधार पर ही हुआ है।
जी,
और
ठीक है सर, तो सवाल को मैं थोड़ा सा बदल देता हूं। मेरा सवाल अब यह है कि जो जाट वोट बैंक बीजेपी के साथ जुड़ गया था, क्या वो भी खिसक जाएगा?
देखिए, जाट वोट बैंक बीजेपी के संग नहीं जुड़ा, वो हवा की वजह से उसने बीजेपी को वो वोट दिया।
जी
बाकी मैं जहाँ तक मैंने सामाजिक न्याय मंच का भी आंदोलन चलाया है, जिसमें भी जाट राजपूतों का मामला था। जाटों का अधिकांश जो आम जाट है, छोटे मोटे नेताओं की बात आप छोड़ दें, आम जाट जो है वो किसान होने के नाते और जो कांग्रेस ने किसानों के लिए किया है, ये बड़ा दुर्भाग्य की बात है कि सब कुछ प्राप्त करने के बाद भी हम उसको नहीं मानते।
ठीक है जी
जो जागीरदारी प्रथा खत्म की, जो टेनेंसी एक्ट आया, एक ही रात में बगैर किसी मुआवजे के सारे किसानों को खातेदारी दे दी गई, और उसके बाद में भी जो तरक्की कांग्रेस के राज में जाट समाज ने अन्य किसान वर्ग ने की है, वो बीजेपी के राज में नहीं कर सकी।
जी ठीक है। दीपक भाकर जी, सर एक तरफ हनुमान बेनीवाल, दूसरी तरफ रामेश्वर डूडी और बीजेपी की तरफ से
ये
देखिए, मैंने आपको फिर कहा, ये कार्यकर्ता और काडर बेस्ड पार्टी है, तो हमारे यहाँ संगठन का मुखिया अगर किसी को भी बना देते हैं, सुनिए सुनिए एसएन साहब, जाति जाति पे भी आ रहा हूँ, मैं
सर आप तो जाति के आधार पर चेंज कर रहे हो,
तो आप मुख्यमंत्री कहो ना, आप अपने यहाँ मुख्यमंत्री को क्यों कहना नहीं चाहते?
समझाना। आप देखिए उस बात मैंने पहले बात को स्पष्ट कर चुका कि मुख्यमंत्री तो स्वयं उस समाज का प्रतिनिधित्व कर रही है। मैं आपको बहुत देखिए, हाँ जी जी, ये देखिए, ये इससे खूबसूरत मिश्रण आपको नहीं मिल सकता है।
सर वो तो राजपूत समाज का भी प्रतिनिधित्व करती हैं, गुर्जर समाज का भी प्रतिनिधित्व करती हैं जी।
लेकिन फिर मैं आपको दो बात, विजेंद्र जी, मैं दो बात की तरफ मैं आपका ध्यान आकर्षित करना चाहूंगा।
तो फिर इस तरीके से तो बेहतर था कि किसी दलित को बना देते, वैसे भी 16 में से एक बार भी बना नहीं
विजेंद्र जी, मैं आपको ये बता चाहता हूँ, जाट समाज को ये लगा कि कांग्रेस जब तक रही 50-60 सालों में, उन्होंने उनका सिर्फ दोहन किया, शोषण किया।
जी,
उनको लगता, सुनिए ऐसे साहब, देखिए आप बोल रहे थे, मैं चुपचाप सुना, मेरी बात सुनिए, मेरी बात
दो नहीं क्या प्रदेश अध्यक्ष के साथ में डिप्टी चीफ मिनिस्टर रहे हैं, मिनिस्टर्स रहे हैं, चीफ सेक्रेटरी रहे हैं, डीजी रहे हैं, हर चीज़ में कांग्रेस को लाया।
बस एक मुख्यमंत्री तो नहीं रहे
जी, मैं बात, देखिए जहां तक बात आती है
वो तो
जी।
राजनीतिक रूप से उनको लगा कि हमने इनको हमेशा वोट दिया, बदले में हमें सिर्फ छला गया, धोखा दिया गया, ठगा गया।
विधायकों ने चयन किया है।
मदेना साहब वाला
आपने क्या दिया वोट के
अच्छा
एग्जाम,
लिए?
ठीक है, दीपक भाकर जी, दीपक भाकर जी सर सीधे
मदेना जी वाला एग्जाम्पल
आपने क्या दिया वोटर के लिए?
तौर पर कहिए ना सर,
सबके सामने है कि
आपने क्या दिया?
इतिहास इसकी गवाही दे रहा है।
जिस व्यक्ति के नेतृत्व में इतनी बड़ी मेजोरिटी आती है,
दीपक भाकर जी, दीपक भाकर जी
विधानसभा अध्यक्ष बनाया उनको,
मुख्यमंत्री का सवाल होता है तो उस व्यक्ति के साथ अन्याय किया जाता है।
जी
यहाँ पे आप बताइए, सीकर में सभा
विधानसभा अध्यक्ष बनाया उनको
जाति के आधार
होती है, अटल जी सभा लेते हैं, जाटों को बहुत बड़ी सौगात देते हैं।
पर मुख्यमंत्री नहीं बनता।
जाट समाज को लगता है अगर उनका हित कहीं सुरक्षित है तो सिर्फ और सिर्फ भाजपा के साथ सुरक्षित है। उनके आप
सर किसका?
जाटो।
आपने कितने मिनिस्टर बनाए?
जाट समाज का, तब उनको लगता है, देखिए देखिए देखिए, उसके बाद उनको लगता है कि उनके साथ जो भी उनको उसके बाद से उनकी तरक्की हुई है सामाजिक रूप से,
फिर अजमेर में क्या हुआ लोकसभा चुनाव में, तो
दीपक
मैं उस पर आता हूँ
बताओ।
भाकर जी, दीपक भाकर जी सर लॉजिकली बात कीजिए ना सर, आप भी लंबी रेस में थे अजमेर के अंदर, आप भी लंबी रेस में थे अजमेर के अंदर।
श्याम जी, मैं उस बात पे एक एक करके बात आएगी। तब उनको लगता है कि अगर उनका हित सुरक्षित है। जी
मेरा सवाल ये नहीं है, मेरा सवाल ये है क्या वाकई में जिस तरीके से सत्यनारायण जी कह रहे हैं कि जाट वोट बैंक एक मोदी लहर की वजह से और एक बाकी कुछ वजहों की वजह से, उसमें कांग्रेस की नाराजगी भी है, इसकी वजह से जुड़ गया था, और अब हकीकत यह है कि आप साथ नहीं पा रहे हैं क्योंकि पता है कि राजपूत वोट बैंक परंपरागत बीजेपी का वोट बैंक है, उसको ही साधना है, जाट वोट बैंक कांग्रेस का है, कांग्रेस साध लेगी।
जी नहीं, देखिए मैं आपको फिर आपको ये बात स्पष्ट करना चाहता हूं, राजपूत जो वोट है वो परंपरागत रूप से बीजेपी का, एसएन साहब ने जो कहा बिल्कुल सही बात किया, जाट परंपरागत रूप से कांग्रेस ही रहा है, ये बात सही थी।
सर ये तो आप भी मानते होंगे। ठीक है
लेकिन जब से सीकर में अटल जी की सभा हुई उसके बाद से उनको जो लाभ दिए गए, तब जाट समाज को लगा कि अगर उनका हित सुरक्षित है और उन्होंने सामाजिक रूप से जितनी तरक्की भाजपा के शासनकाल में की उतनी उन्होंने पहले कभी नहीं हुई थी।
वो आनंद पाल का भी जिक्र करो आप, आनंद पाल का भी जिक्र करो यहाँ पे ना।
तो उनको लगा कि जब से उनमें राजनीतिक चेतना और राजनीतिक जागरूकता आई है और उनको लगा है कि उनके व्यक्ति के नाम पे एक वोट हमेशा वोट ले लिए जाते हैं।
जी।
आपने जैसे बताया 5 उन्होंने अध्यक्ष बना दिए प्रदेश पर, जब मुख्यमंत्री की बारी आई तो किसी और समाज को दे दिया गया।
दीपक भाकर जी, देखिए मैं तो इतिहास के साथ बात कर रहा हूं।
तो जाट समाज को लगा कि कांग्रेस उनको ठग रही है।
आप मुझे बताइए 16 में से कितने जाट प्रदेश अध्यक्ष रहे हैं बीजेपी के अंदर, बताइए जरा।
मैंने आपको फिर कहा, हम देखिए भाजपा
कितने दलित रहे हैं ये बताइए जरा।
के मूल में और संगठन में जातिवाद का कहीं भी उल्लेख नहीं किया जाता है।
सर महज इत्तेफाक,
आप चेंज ही
ये आप
कांग्रेस के अंदर भी महज इत्तेफाक, बीजेपी में
जातिवाद के आधार पर कर रहे हो।
परनामी जी हमारे अध्यक्ष थे, आपको लगता है कि क्या उनको लगता है परनामी जी अध्यक्ष थे, आपको लगता है कि उनकी जाति का बहुत बड़ा वर्चस्व है प्रदेश के अंदर है?
महज इत्तेफाक। 68 साल की राजनीति हो गई प्रदेश के अंदर, महज इत्तेफाक हो गया। ठीक है, श्याम सुंदर शर्मा जी, महज इत्तेफाक सर, 68 साल की राजस्थान में राजनीति हो गई, कांग्रेस की पूरी लिस्ट को उठाकर देते हैं तो वहां पर राजपूत समाज से सिर्फ 2 साल के लिए एक प्रदेश अध्यक्ष, और जब बीजेपी की लिस्ट को उठाकर देखते हैं तो कोई दलित नहीं, कोई जाट नहीं।
देखिए, मैं तो आपको कह रहा हूँ कि जब बीजेपी का गठन ही 1980 में हुआ तो उसके पहले के राजनीतिकरण का तो अलग बात है।
ठीक है सर, लेकिन फिर भी 16 प्रदेश अध्यक्ष तो रहे हैं राजस्थान में
आप देखिएगा पहले आप नहीं, आप सुनिए सही नहीं, पहले वाली स्थिति में क्योंकि जाट कांग्रेस का भी जाट खड़ा होता है, बीजेपी का भी जाट खड़ा होता है, जीतता कौन है वो बात अलग है।
जी।
इस बार बीजेपी के जाट जीते, कांग्रेस के जाट हार गए, तो आप वहाँ पर दूसरी जाति का व्यक्ति खड़ा नहीं होता, वहाँ पर होते जहाँ पर जाट बाहुल्य क्षेत्र है वहाँ दोनों ही पार्टी जाट को खड़ा करती है। अब हार जीत का फैसला तो वहाँ के लोग ही करते हैं ना कि कौन जीतने लायक और किस तरह की। तो इस तरह 2013 में
लेकिन इससे फर्क तो पड़ता होगा सर कि अगर कांग्रेस में प्रदेश अध्यक्ष जाट होते हैं और वो जब वोट मांगते हैं वहां पर, तो फर्क तो पड़ता होगा इसका।
देखिए कहा कि कांग्रेस के जाट कल्चर के नेता अलग अलग जगह पे अलग अलग क्षेत्र के रहे।
ठीक है,
विश्वेंद्र रहे तो वो अपने पूर्वी राजस्थान का देखा, अगर परशुराम मधेरना रहे तो पश्चिमी राजस्थान में रहे, शेखावटी जाट अलग रहे, तो इस जाट चार हिस्सों में बट गया राजस्थान में। इसलिए जाट को एक तरफा बांधे रखने में कांग्रेस सफल रही बीजेपी में, क्योंकि मुख्यमंत्री भैरू सिंह जी शेखावत थे तो उन्होंने अपने राजपूतों को बढ़ाने के लिए उनके ज़माने में उनके जो महल ख़त्म हो गए थे उनको सब्सिडी देकर के होटल के अंदर कन्वर्ट करने का काम भैरू सिंह जी ने उस वक्त किया। इसलिए राजपूत सुरक्षित महसूस करता है भाजपा में रहने के लिए, इसलिए इस तरह साथ में करिए।
और इसीलिए साधने की कोशिश की जा रही है कि कम से कम अपने परंपरागत वोट बैंक को साध लिया जाए, क्योंकि जिस तरीके से फिल्म पद्मावत को लेकर हुआ, आनंदपाल को लेकर हुआ, और जो आक्रोश था उसको साधा गया।
अभी देखिएगा जिस प्रकार से देखिएगा विजेंद्र जी, जिस प्रकार से ब्राह्मण, राजपूत, आपके और दूसरे वैश्य, इन लोगों को किस प्रकार से बीजेपी को बांधे रखें, क्योंकि आने वाला 2018 का चुनाव बहुत कुछ इस पर निर्भर करेगा।
दलित, वैश्य जी,
जाट इनके भी हैं ना,
ठीक है, यानी कि एक लाइन में यही कहा जाए सर कि दोनों ही पार्टियां अपने अपने परंपरागत वोट बैंक पर फोकस कर रही है, यह कहा जाए
क्योंकि बिल्कुल चुनाव नजदीक है, तो जातिगत आधार पर हम
ये
जी।
कैसे
ठीक है, आपसे
दक्षिणपंथी पार्टी है,
रहें।
Chaudhary ji, RC Chaudhary ji, sir आप कहते हैं कि 36 कौमों की पार्टी है, लेकिन जब पूरे प्रदेश अध्यक्ष की लिस्ट उठाकर देखते हैं तो 36 कौम नजर नहीं आती है, एक कौम का बाहुल्य नजर आता है। जब नेता प्रतिपक्ष की कुर्सी की बात आती है तो प्रदेश अध्यक्ष वो नहीं बन सकते, इसलिए नेता प्रतिपक्ष बना दिए जाते हैं। ये तो मान लीजिए ना कि जाट बाहुल्य वोट बैंक को कांग्रेस साधने की कोशिश करती है, चाहे किसी भी तरीके से, और अब उसको फायदा हो रहा है।
विजेंद्र जी, आपकी बात को मैं जवाब देना चाहता हूं। जैसे बीजेपी के साथ ही सुना, मैं भी सोचता हूं कि वो भी शायद इस बात को सुनेंगे। कांग्रेस 36 कौम की राजनीति इसलिए कह सकता हूं कि कांग्रेस ने हमेशा इस मुल्क की जनता की आवाज़ रखी है। जो सामंती जो लोग थे, सामंती व्यवस्था के खिलाफ कांग्रेस ने आवाज़ बुलंद की है। किसान जो जाट को जो वर्ग बना दिया, जाट किसान था। और मेरे यहाँ पे आदरणीय सम्माननीय बिजाणिया साहब बैठे हैं, उधर वो दूसरे जो एक वंचितों की आवाज़ उठाने वाले साथी बैठे हैं। आखिर एक वर्ग था जो खेती से जुड़ा हुआ वर्ग था, उसको इस समाज पे ले जाने का जो काम किया वो तो भारतीय जनता पार्टी ने किया। भारतीय जनता पार्टी की ये सोच रही कि आखिर किस व्यक्ति को वहां पे बनाया जाए और किसको लिया जाए। यहाँ पे जो मनु सोच के जो व्यक्ति थे वही उस पार्टी के अंदर उस पद पे पहुंचे, चाहे 80 में गठन हो, लेकिन गठन से पहले 1925 से लेके जो विचारधारा चली और जिसके ऊपर भारतीय जनता पार्टी का निर्माण हुआ, वो भारतीय जनता पार्टी क्या है।
जी
आखिर सूबे की मुख्यमंत्री है, वो जाके कहीं पे कहती है मैं गुजर हूं, कहीं पे कहती है मैं जाट की बहू हूं, कहीं पे कहती है मैं राजपूत हूं। हमारे किसी मुख्यमंत्री और किसी प्रदेश अध्यक्ष ने इस बात से वोट मांगा ही नहीं, कभी वोट नहीं मांगा।
सही बात है
किसी ने सार्वजनिक मंच में अगर कहा हो कि मैं जाट हूं मुझे वोट दीजिए, एक क्लिप निकाल के दिखा दीजिए।
वो रहे
किसी ने कहा हो कि मैं ये हूं और दीजिए। हमारे यहाँ पे ये रही नहीं। अगर किसी मुल्क का और किसी राज्य का विकास हो सकता है, राज्य का विकास इत्तेफाक नहीं।
सर, तो महज इत्तेफाक रहा कि बड़े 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 जाट लीडर्स जो हैं वो कांग्रेस में रहे, लेकिन कोई मुख्यमंत्री नहीं रहा।
बड़े
ये महज
विजेंद्र जी, वोट लेने के
देखिए सुनिए,
इत्तेफाक रहा सर।
लिए, सिर्फ वोट लेने के लिए।
देखिए देखिए सुनिए, जब नाथुराम मिर्धा रहे उनके साथ में कालवी रहे, जब परसराम मदेरणा जी रहे उनके साथ में गुलाब सिंह शक्तावत रहे, खेत सिंह राठौड़ रहे। हम तो सामंजस्य के लेके रूप में यहाँ पे जो सामंती सोच के खिलाफ कौन लड़ सकता है, जाति के आधार पर थोड़ी था, जो व्यवस्था थी उसके खिलाफ, इस मुल्क को आजादी के खिलाफ मुख्यमंत्री हमने किसी जाति के आधार पर मुख्यमंत्री का चयन ही नहीं किया।
सर मुख्यमंत्री क्यों नहीं रहा कोई मुख्यमंत्री क्यों नहीं रहा? भारी बहुमत लेने के बाद भी नहीं रहा। किसी एक चेहरे के साथ, किसी एक चेहरे के साथ भारी बहुमत लेते हैं फिर भी नहीं रहा।
मुख्यमंत्री सुनिए, किसान अशोक गहलोत मुख्यमंत्री रहा, वो किसान की नुमाइंदगी करता था, जाट किसान के तौर पे अपने आप में मानता है, रहे ना वहां पे।
परशुराम जी को चित करके बने, पर नहीं राजनीति में लेके तो आए,
परसराम मदेरणा जी उनको लेके आए राजनीति के अंदर, किस किसने लेके आए?
मदेना जी के
1999 के
लेकिन आप
साथ धोखा हुआ है,
परसराम
अंदर जो हुआ सर
धोखा
मदेरणा जी राजनीति में लेके आए।
जानते हैं आप,
उनको छला गया है।
मदेरणा जी को बनने नहीं दिया।
धोखा करते हैं जो धोखा वो लोग करते हैं, धोखा वो
153 सीटें आई थी कांग्रेस की, 153
मदेना जी के साथ
लोग करते हैं।
सीटें
देखिए मैं
षड्यंत्र रचा गया आप लोगों ने।
परसराम मदेरणा जी के चेहरे के ऊपर, और फिर भी
बीजेपी के साथ, देखिए बीजेपी के
आज भी मदेना
मुख्यमंत्री नहीं।
साथ की ये बौखलाहट बता रही है कि उनके पास में कहने को कुछ नहीं है।
जी
बीजेपी के साथी दूसरी नेतृत्व के तौर पे पार कर रहे हैं, तुम जैसे इसी प्रकार से बोल सकते हैं।
सर, मैं भी तो आपसे सवाल पूछ रहा हूं, आप बताइए ना जरा। आरसी चौधरी जी, आरसी चौधरी जी, सर ये महज इत्तेफाक है, ये महज इत्तेफाक है कि जाट नेता के चेहरे के साथ भारी बहुमत लिया जाता है फिर भी मुख्यमंत्री नहीं होते।
यहाँ पे हमने तो कहा, हमने तो ये मैं तो आज भी ये कह रहा हूं, आज भी मैं ये कह रहा हूं।
ये भी महज इत्तेफाक है कि जब पूरे प्रदेश अध्यक्ष की लिस्ट उठाकर देखते हैं तो राजपूत नहीं मिलते हैं, ये महज इत्तेफाक है।
देखिए विजेंद्र जी, ये पीछे से क्या पढ़ना, चेहरा कौन, चेहरा किस नजरिए से पढ़ना है, ये तो पढ़ने वाले भी डिपेंड करता है।
देखिए, चुनाव लड़ने के लिए मैं बताऊं आपका आशीष साहब, चुनाव लड़ने के लिए जाट चाहिए और जब सरकार आ जाती है तो सांत्वना
अगर आप किसी व्यक्ति को जाति के आधार पर पढ़ रहे हैं तो ये नजरिया आपका है, हमारे यहाँ पर
जी
पुरस्कार देने के लिए
कभी नजरिया रहा नहीं,
ठीक है,
जाट चाहिए इनको।
हमारे यहाँ पे कभी ये नजरिया नहीं रहा।
बिजाणिया जी हमारे साथ है, बिजाणिया जी हमारे साथ है, जी ठीक है, बिजानिया जी सर, क्या महज ये माना जाए, क्या महज ये माना जाए कि अर्जुन की भूमिका में हमेशा जाट रहते हैं, जिनके दम पर पूरा युद्ध लड़ा जाता है, जीता जाता है, और फिर सत्ता के लिए कोई और होते हैं?
कभी नजरिया नहीं रहा। नेता प्रतिपक्ष को एक समाज का कह के आप उसको उसका आधार कम करना चाहते हो। नेता प्रतिपक्ष किसान की नुमाइंदगी करता है।
बहुत ठीक कहा आपने, ये इतिहास गवाह है इस बात का।
बिल्कुल सही बात है।
और अभी जिक्र आया था कि जाटों के अभी लीडर नहीं रहे। लीडर तो बनाए जाते हैं, कोई मौका दे तब लीडर अपनी काबिलियत साबित करता है।
ठीक बात है
इनको मौका ही नहीं देता कोई तो लीडर अपने आप ही नहीं रहते। अभी कहीं भी ले लीजिए जाट, वैसे तो देखा जाए तो मैं तो किसान वर्ग बोलता हूँ उसको, लेकिन देश की रक्षा करे तो जाट बॉर्डर पर या कहीं भी कोई भी फील्ड ले लीजिए, जनसंख्या के हिसाब से ले लीजिए, 22 से 24% क्या उनको उनके अनुपात में उनको तवज्जो दी जाती है?
जी
कहीं भी नहीं दी जाती है, बिल्कुल ओवरलुक किया जाता है और दबाया भी जाता है। जाट या किसान, उसको प्राथमिकता मिलनी ही चाहिए इस देश में, क्योंकि ये
जी ठीक है। लेकिन सर बीजेपी में प्राथमिकता मिलनी चाहिए, क्योंकि एक तरफ रामेश्वर डूडी हैं कांग्रेस के लिए, निर्दलीय के लिए हनुमान बेनीवाल हैं, बीजेपी के यहाँ पे आपको कमजोर नजर आती है।
नहीं, यहाँ पर देखिए नेता कई हैं। सतीश पूनिया एक इतने कर्मठ नेता हैं बीजेपी के, वो काडर बेस्ड भी हैं और कहने को तो वो भी जाट हैं, लेकिन उनका कहीं नाम नहीं आया।
जी
क्या वो नेता नहीं है? इनको कौन कौन कह सकता है वो नेता नहीं?
जी
दिन और रात लगे रहते।
वो जीते नहीं ना, नेता तो थे, जीते नहीं, वो चुनाव हार गए कई बार।
हाँ, जीते नहीं तो ठीक है, चुनाव हार गए तो
तो ऐसी स्थिति में जब उनको एक्सेप्ट नहीं किया तो आप वो नेता कैसे बनोगे?
नहीं, ये जो उठाया जाता है सवाल
लेकिन नवीन प्लानिया जीते उनके खिलाफ, तो बस तो एक जाट
तो ठीक है वो,
जी
जीता, दूसरा जाट हार गया।
हाँ तो है तो वही ना, जाटों को ही डिवाइड किया गया।
कांग्रेस में प्रतिपक्ष के नेता हेमाराम चौधरी रहे, रामनारायण चौधरी भी रहे, उसके अलावा रामेश्वर डूडी, तीन तीन राजनीतिक तौर पर, और उसके पहले भी
नहीं,
सर
प्रतिपक्ष का नेता तो बनाया।
श्याम
वो
कांग्रेस में तो रहे हैं, अगर नेता
सुंदर जी, रामनारायण
नेता मतलब
प्रतिपक्ष नहीं रहे तो प्रदेश अध्यक्ष रहे हैं।
चौधरी को जब नेता प्रतिपक्ष बनाया गया
नो।
एक और छोटे से ब्रेक के लिए यहां पर रुक रहे हैं, एक और छोटे से ब्रेक के लिए यहां पर रुक रहे हैं।
था, जब नेता प्रतिपक्ष बनाया गया।
क्या वाकई में जाट समुदाय राजस्थान के अंदर अर्जुन की भूमिका में है, जो युद्ध को जिताने का काम करता है, लेकिन सत्ता का सुख कोई और आकर भोग जाता है? कांग्रेस के लिए भी यही लागू होता है और बीजेपी के लिए भी। लेकिन आज हमारा सवाल यह है कि क्या शेखावत के आने से बीजेपी से जाट वोट बैंक खिसक जाएगा, जो 2013 के अंदर बीजेपी के साथ जुड़ गया था? एक छोटे से ब्रेक के बाद जल लौट।
मेरा मानना तो ये है कि चाहे वो राजपूत हों, चाहे वो जाट हों, चाहे वो किसी भी जाति के लोग हों, आज अगर पार्टी के आला कमान जो निर्णय ले लेते हैं वही सर्वमान्य होना चाहिए, क्योंकि उनको पूरा याद है, पूरे उतार चढ़ाव याद हैं और वो पार्टी हित का ही आदमी होगा और प्रदेश अध्यक्ष वही बनेगा।